तो राजस्थान में डेंगू से पूर्व प्रधान और एक युवती की मौत हो गई है। प्रदेश में अभी तक RAS अफसर, डॉक्टर समेत आठ लोगों की मौत डेंगू से हो चुकी है। आठ हजार से ज्यादा केस सामने आ चुके हैं। अस्पताल में लगातार मौसमी बीमारियों के मरीज बढ़ रहे हैं। डेंगू पॉजिटिव के सबसे ज्यादा केस जयपुर में हैं, जो कि एक हजार पंद्रह बताए गए हैं। हालात खतरनाक हो चुके हैं और ये कहा जा सकता है कि इस एक महीने में पिछले आठ महीने के मुकाबले तीन गुना डेंगू के मरीज बढ़े हैं। तो डेंगू इस समय राजस्थान में कहर बरपा रहा है। आठ हजार से ज़्यादा केस हैं राजस्थान के अंदर और इसमें सबसे ज़्यादा केस जयपुर में बताए जा रहे हैं, जिनकी संख्या तकरीबन एक हज़ार से ज़्यादा है। हालांकि डेंगू के लिए स्वास्थ्य विभाग की ओर से इंतजाम किए गए हैं, लेकिन लगातार बढ़ रही डेंगू के मरीजों की संख्या स्वास्थ्य विभाग के लिए भी चिंता का सबब बनी हुई है। तो अलग से डेंगू के लिए आप देख रहे हैं डेंगू वार्ड भी बनाए गए हैं, जहां पर रोगियों का उपचार किया जा रहा है। लेकिन डेंगू से अभी तक अगर आप देखेंगे तो डॉक्टर समेत कई लोगों की जान जा चुकी है। राजस्थान में डेंगू लगातार अपने पांव पसार रहा है और मौसमी बीमारियों की वजह से भी आप देख रहे हैं कि डेंगू लोगों को परेशान कर रहा है। अब अलग अलग जिलों में भी आप देखिए डेंगू के केसेस। जयपुर में एक हज़ार पंद्रह केस हैं, मलेरिया के दस, चिकनगुनिया के पचास, उदयपुर में नौ सौ साठ मामले हैं, दो सौ तीन मलेरिया के केस हैं, एक सौ सोलह चिकनगुनिया के केस हैं। बाड़मेर में दो सौ बाईस डेंगू के मामले हैं, तीन सौ बावन मलेरिया के केस हैं और चिकनगुनिया का एक मामला है। ये इक्कीस अक्टूबर तक के आंकड़े हैं जहां पर मच्छरों से संबंधित ये जो बीमारियां हैं लोगों को फैल रही हैं। अब जयपुर में अगर आप देखेंगे तो डेंगू पॉजिटिव केस एक हज़ार पंद्रह हैं, जयपुर ग्रामीण में पाँच सौ बयासी हैं, बीकानेर में छः सौ पच्चीस हैं, उदयपुर में नौ सौ साठ, दौसा में चार सौ सोलह डेंगू पॉजिटिव केसेस हैं। इसके अलावा अलवर में अगर आप देखें तो डेंगू पॉजिटिव दो सौ सत्तर मामले हैं, अजमेर में दो सौ सड़सठ मामले डेंगू पॉजिटिव के हैं और बाड़मेर में दो सौ बाईस मामले डेंगू पॉजिटिव पाए गए हैं। और चलिए इसी के साथ स्पेशल रिपोर्ट।